नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। अब आते हैं हम दूसरी Conditional Formatting पे, फॉर्मूला बेस्ड, जिसके अंदर हमारे को इस टाइप की रिक्वायरमेंट्स हैं। कैसी रिक्वायरमेंट है उस पर चलते हैं जी। जैसे कि अब इसके अंदर आ जाते हैं जी। अब यहाँ से भी मैं Conditional Formatting को हटा देता हूं, हटा दिया जी। अब मैं ये चाह रहा हूं कि इसके अंदर जो है मेरे को हाईलाइट करना है, केवल इसको ज्योग्राफी को हाईलाइट करना है। तो ये तो चीज आप वैसे भी कर सकते हो। यहाँ पे आप गए और जाकर के आपने इसको बोला conditional formatting highlight cell rules equal to, equal to में जाकर के आपने ये फॉर्मूला दे दिया जी, सी टू दे दिया और इसको ओके बोल दिया, तो ये आपका हो गया। ये आपको चेक करेगा, इसमें जापान डालोगे जापान हो जाएगा, यूएस डालोगे यूएस हो जाएगा। तो ये तो आपने कर ली, नॉर्मल से भी कर सकते हो आप इसके अंदर। और फॉर्मूला बेस करना चाहते हो इसको, तो फॉर्मूला बेस कैसे करोगे आपको आइडिया हो जाएगा। Let's see, conditional formatting new rule, और न्यू रूल में इसमें आता है use a formula to determine which cells to format. Conditional formatting में आपका जो भी क्वेश्चन होगा, अब इसके अंदर आपको क्या करना है, आपने एक यहां पे लगाया इक्वल टू, ये जो इंडिया है is it equal to this India. अब अगर मैंने सिंपल ऐसे कर दिया तो यहां पे तो ठीक है जी, और इसको पकड़ के खींचा तो एक गलती मैंने की है। क्या गलती की है जी? हाँ जी विजय जी, क्या गलती है?
आपने सर अ, उसको फ्रीज नहीं किया है, डॉलर नहीं लगाया सर, डी फोर में।
डॉलर नहीं लगाया, ये बड़ी गलती करते हैं। अब इसमें क्या था, इसको तो चेंज होना है डी सिक्स को, लेकिन सी थ्री को फिक्स करना था। फिक्स कैसे करना था, यहां पे एफ फोर दबा दिया जी, एंटर मारा। अब की बार ये देखिए, अब जहां जहां पे ट्रू आ रखा है मेरे को उनको हाईलाइट करना है जी। मैंने इसमें यूएस कर दिया, देखिए ये हाईलाइट। तो मेरे को Conditional Formatting हमेशा ट्रू या फॉल्स पे चलती है। जो भी मैं फॉर्मूला लगाऊंगा उसका रिजल्ट या तो आए ट्रू या आए फॉल्स। अगर ट्रू आ जाए तो वो Conditional Formatting कामयाब हो जाएगी, लग जाएगी। अगर उसका फॉल्स आएगा then it will not work. So first whenever you are having any problem, try to make a formula and the same formula you copy there. तो आपने इस फॉर्मूले को हाईलाइट कर ली, कॉपी कर ली या कंट्रोल सी, और अब की बार आपने इसको हाईलाइट किया। अब एक्टिव सेल है डी फाइव, फॉर्मूला भी डी फाइव के लिए आपको करना है। Conditional Formatting हाईलाइट सेल, ये न्यू रूल और यहाँ पे यूज ए फॉर्मूला, और यहाँ पे डाल दिया आपने D five equal to C two. यहां पे आपने फॉर्मेट दे दिया इसको कि मेरे को ये वाला फॉर्मेट लगाना है जी। जैसे आपने ओके बोला, हो गए जी हाईलाइट। अब की बार मैंने जाकर के इसके अंदर जाके चेंज किया इसको कनाडा, हो गया जी, इंडिया। क्यों? क्योंकि मेरे ये ट्रू का इसमें काम नहीं है अब, ये तो मैंने समझाने के लिए किया है, ये डायरेक्टली इसमें काम कर रहा है। यहाँ से मैंने हटा दिया, हट गया सब, कोई मैच ही नहीं कर रहा है इसको। कल को मैंने इसमें विजय डाल दिया यहाँ पे, यहाँ पे फिर से विजय डाल दिया। अब अगर मैं ऊपर विजय डालूँगा, इसको कोई मतलब नहीं कि वो कंट्री के नाम है या क्या नाम है, उसको तो वैल्यू से वैल्यू देखनी है कि क्या वैल्यू है और ये हो जाएगा जी इसके अंदर, राइट। अब की बार है हाईलाइटिंग रोज। अब मैं ये चाह रहा हूं कि यार इसके अंदर मैं डालूं, मैं चाहे प्रोडक्ट का नाम डाल लूं, चाहे इसका सेल्स रिप्रेजेंटेटिव का नाम डालूं, या मैं ज्योग्राफी डालूं, जो भी चीज मैं डालूं उसको हाईलाइट कर दे ये। अब थोड़ा सा ये आ गया जी मुश्किल वाला काम, यार इसको कैसे करेंगे, ये तो बड़ी तकलीफ वाला काम हो गया कि इसके अंदर हमारे को मैच करना है कि कोई भी चीज इसमें से मैच हो जाए तो इसको देखना है जी। क्या किया जाए जी इसके लिए बताओ, बोलो जी क्या होना चाहिए इसके अंदर।
बिल्कुल। सर पूरे को सिलेक्ट करके फिर हम कंडीशन लगाएंगे।
पूरे को सिलेक्ट करके कंडीशन लगा देंगे, तो बिल्कुल सही बात है।
अब कंडीशन लगाएंगे
पहले हमने एक कॉलम पे लगाई थी, अब की बार हम तीन कॉलम पे लगा देंगे, जैसे सबके ऊपर लगा देंगे। हमने क्या किया, इसी तरह से ये मैं पहले हटा देता हूं इसकी Conditional Formatting, और यहाँ पे जाकर के मैंने बोला conditional formatting highlight cell rules, ये न्यू रूल, और यहाँ पे यूज ए फॉर्मूला, और यहाँ पे मैंने बोला एक्टिव सेल कौन सा है, बी फाइव, तो मैंने इसको कहा बी फाइव, इसको मैंने एफ फोर से हटा देना है, ये मेरा डॉलर में नहीं आना चाहिए।
बी फाइव।
It is it equal to ये अगेन यहां पे मैं गया, कलर मैंने डाला इसके अंदर और इसको ओके बोल दिया। जैसे मैंने ओके किया, अब मैं मोहन डालूं या इंडिया डालूं या इसमें प्रोडक्ट डालूं, जो भी मैं डालूंगा वो इसके अंदर आ जाएगा। खाली प्रोडक्ट डालूंगा तो नहीं आएगा, क्योंकि मैंने कंटेन्स करके नहीं दिखाया, मैंने इसको एग्जैक्ट मैच इसको बोला है जी। कल को मैं अगर कंटेन्स कर दूंगा तो मेरा कंटेन्स में भी हो जाएगा। वो मैं डायरेक्ट भी कर सकता हूं कंटेन्स, और फॉर्मूला बेस्ड भी कर सकता हूं कि कल को अगर मेरे को कंटेन्स करना है इसके अंदर, तो मैं फिर से हटाई Conditional Formatting, यहां पे मैं गया और मैंने बोला जी नॉर्मल कोर्स में तो मैंने क्या कर दिया, highlight cell rules text that contains, और कंटेन्स में मैंने इसका नाम दे दिया सी टू को, और इसको मैंने कर दिया ओके। अब की बार मैं इसमें जो भी डालूंगा I N, मेरा ये देखिए I N डालते ही I N का हो गया। I N क्यों आ गया, इंडिया में भी I N है, विनय के अंदर भी I N है और सिंगापुर में भी I N है, इसलिए इसने इसको हाईलाइट कर दिया जी। तो ये आपका कंटेंट्स है, तो दोनों में डिफरेंस देखना है आपने, और इसको फॉर्मूला बेस बनाना है तो फॉर्मूला बेस भी बना सकते हो। इट डिपेंड्स ऑन यू कि कैसे मेरे को करना है।